ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये राजकुमार ब्रिज की है। श्राद्ध में पितरों के निमित्त कौवों को भोजन कराया जाता है। कोए तो घर में आते नहीं हैं, इसलिए इनका भोजन राजकुमार ब्रिज पर इस रेलिंग पर रखा जाता है। ऐसा यहाँ बरसों से होता आ रहा है और इस बार भी ये परंपरा जारी है। लेकिन इस बार इस परंपरा में एक परिवर्तन आया है। लोगों ने पर्यावरण के कारण अपनी आदत बदली है। पहले भोजन डिस्पोजेबल आइटम में रखा जाता था, पर अब यहाँ पर पत्तों में भोजन रखा गया है। मालूम हो कि 2 अक्टूबर से देश भर में सिंगल यूज़ प्लास्टिक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लग जाएगा। रेलवे स्टेशन पर भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक बंद कर पत्तों के दोने में कचौरी समोसे दिए जा रहे हैं और रेलवे स्टेशन पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है। रतलाम रेल मंडल के अधिकारियों के निर्देश के बाद स्टेशन पर कैंटीन स्टॉल पर दोने में कचौरी, समोसे और पोहे यात्रियों को मिलने लगे हैं। वहीं जल्द ही स्टेशन पर चाय, कॉफ़ी कुल्हड़ में मिलने लगेगी। कैंटीन संचालकों ने भी इस पर पहल को सहारा है। स्टेशन पर प्लास्टिक का उपयोग तो नहीं हो रहा है, इसे लेकर अधिकारी भी लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। प्लास्टिक का उपयोग नहीं करने को लेकर यात्रियों को जागरूक भी किया जा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.